नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव में जिस तरीके से BJP की प्रचंड जीत मिली, वहीं Samajwadi Party और गठबंधन को हार नसीब हुई है, जिसके बाद से आपको बता दें कि लगातार बयानबाजी का दौर चालू हो चुका है। अब ऐसे में उनकी हार जो है, Samajwadi Party और गठबंधन की हार या यूं कहिए विपक्ष की हार को पचाना सभी के लिए जो है कहीं ना कहीं उनके नेताओं के लिए मुश्किल हो रहा है। और इसी वजह से हार की बौखलाहट में कभी-कभी वो ऐसे कुछ बयान दे रहे हैं जो एक बार फिर से उन्हें कटघरे में खड़ा करता नजर आ रहा है। आप सोच रहे होंगे हम किसकी बात कर रहे हैं, तो हम आपको बता दें कि हम ओपी राजभर की बात कर रहे हैं, यानी Om Prakash Rajbhar की बात कर रहे हैं, जिन्होंने अभी हाल ही फिलहाल में जिन पिछड़े वर्ग के ऊपर वो चुनाव जीतने का दम भर रहे थे, उन्हीं पिछड़े वर्ग को उन्होंने ना समझ अशिक्षित जो है करार दे दिया है। अब ऐसा उन्होंने क्यों कहा है, ये पूरा मुद्दा क्या है, इसके बारे में हम आपको विस्तार से बता देते हैं। दरअसल Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव में Samajwadi Party गठबंधन के साथ चुनाव लड़े सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी सुबह सपा प्रमुख ओपी राजभर ने करारी हार से लेकर पहले EVM को निशाना साधा, सवाल उठाया, तो अब जनता की समझ पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। उन्होंने पिछड़े वर्ग के लोगों को अशिक्षित, गंवार और नासमझ करार दिया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, ओपी राजभर जो कि अपने आप को किंग मेकर बता रहे थे और पिछड़े वर्ग के Vote पर जीत हासिल करके सरकार बनाने की बात कह रहे थे, वो ओपी राजभर ने अब पिछड़े वर्ग लोगों को गंवार, नासमझ और अनपढ़ बताया है। तो आप देख सकते हैं कि उनकी जो बुद्धि है कितनी ज़्यादा तेज़ है कि जिस वर्ग से खुद आते हैं उसी वर्ग को अशिक्षित, अनपढ़ और गंवार बताया है उन्होंने। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए ये भी माना कि जनता को समझाने में वो असफल रहे हैं। बता दें कि एक टीवी चैनल से बातचीत के दौरान जब हार के बारे में उनसे पूछा गया कि आखिर उनके हारने की वजह क्या हो सकती है, इस पर Om Prakash Rajbhar का बयान सामने आया। Om Prakash Rajbhar ने इस पर बयान दिया और कहा कि हम जिस Vote को अपने साथ लाना चाहते थे वो जो है उनमें बड़ी अशिक्षा है और अशिक्षा की वजह से ही उन्हें शिक्षा की बात समझ नहीं आती, उन्हें नौकरी की बात उनकी अहमियत समझ नहीं आती। जो कभी बीमार नहीं हुआ हो या फिर जो कभी अस्पताल नहीं गया हो उसे हमारे फ्री इलाज की बात समझ नहीं आती है। जो हॉस्पिटल आया था उसे समझ आया है कि सूद पर पैसे लेने पड़े हैं, ज़मीन गिरवी रखना पड़ा है, उसके बाद हॉस्पिटल में इलाज हो पाया है। वहीं एक अन्य चैनल से बातचीत करने के दौरान उन्होंने बुलडोजर के मुद्दे पर भी भाजपा को Vote मिलने के लिए सवाल किया गया कि आखिर आपको क्या लगता है जो बुलडोजर बाबा कहा गया या बुलडोजर का जो मुद्दा था उस पर ही भाजपा को Vote मिला है। इस पर आपको बता दें कि Om Prakash Rajbhar ने कहा कि अब बुलडोजर चलाने वाले लोग, अभी देखा मैंने सोशल मीडिया पर हमारे कुछ जो है बैकवर्ड क्लास के लोग जो कि अशिक्षित, गवार और जो है हम उन्हें कहते हैं ना समझ, आप बुलडोजर पर बैठकर नारा लगा रहे हो, उतना समय अपने बच्चों को पढ़ाने में लगा देते, आपके बच्चों को डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर बनाने में लगाते। आपको बता दें कि जब एक और सवाल उनसे पूछा गया, Om Prakash Rajbhar से पूछा गया कि जनता ने आपकी बातों को खारिज कर दिया है, इस पर आप क्या कहेंगे? इस पर उन्होंने कहा कि जनता मत माने, हमने तो समझाने की कोशिश की थी, हमने अपनी तरफ से पूरा पूरा प्रयास किया था। उन्होंने एग्जाम्पल देते हुए कहा कि क्लास में टीचर समझाता है, पचास को पढ़ाता है, सब मेरिट तो नहीं पाते, दो तीन फर्स्ट आते हैं और दस बीस फेल हो जाते हैं। उन्होंने कहा कि उनकी अखिलेश यादव से बातचीत हुई है और एक एक सीट पर समीक्षा की जाएगी कि कहाँ हारे और कहाँ जीते, जहाँ हारे वहाँ हारने की वजह क्या थी और जहाँ पर जीते वहाँ जीतने की वजह क्या रही है। तो साफ तौर पर आपको बता दें कि अपने आप को किंग मेकर कहने वाले Swami Prasad Maurya और ओपी राजभर का हाल तो काफ़ी बेहाल है। अब ऐसे में ओपी राजभर जो है पिछड़े वर्ग की, जहां से वो खुद आ, मतलब आ रहे हैं, जहां पर उन्होंने जिनके Vote के दम पर उन्होंने जीतने की बात कही थी, बड़े-बड़े दावे किए थे, सरकार बना रहे हैं कहा था, और इससे पहले जो है EVM का भी काफ़ी ड्रामा उन्होंने किया। बनारस में जिस तरीके से EVM का मुद्दा निकला था तो उन्होंने कहा था कि यहाँ के डीएम जो है जिलाधिकारी, उसको पहले आप लोग हटाओ, अगर उसको हटाओगे नहीं तो हम Vote की गिनती नहीं होने देंगे। इसके बावजूद जो है कई सारा जो है EVM का मुद्दा गरमाया हुआ निकला, इस पर काफ़ी बयानबाजी की गई, काफ़ी टिप्पणी की गई और इसके बाद जब चुनाव BJP बहुत ही बड़े मार्जिन से जीत गई तो उसके बाद इनकी बोलती बंद हो गई। अब ये दोष देने के लिए ढूंढ रहे हैं, EVM का मुद्दा तो पूरा खत्म ही हो गया क्योंकि बहुत बड़ा मार्जिन था जीत का, तो EVM का मुद्दा खत्म हुआ तो आखिरकार उन्हें दोष देने के लिए कोई तो चाहिए होगा, तो दोष देने के लिए उन्हें जनता को चुना, वो भी जनता में से उस वर्ग को चुना जिस वर्ग से वो आते हैं, जिस वर्ग के ऊपर उन्होंने भरोसा जताया। उनका कहना था एग्जाम्पल दे के कि दस बीस बच्चे फेल हो जाते हैं, यानी उनका कहने का मतलब है कि जनता अगर उन्हें Vote नहीं दे रही है तो जनता फेल हो गई है। अब ऐसे में जनता फेल हुई है या पास हुई है वो जनता ने पाँच सालों में देखा, आने वाले पाँच सालों में भी वो देख लेगी। लेकिन Om Prakash Rajbhar की ये जो बयानबाजी है इसे देखकर भी काफ़ी ज़्यादा दुख होता है, दुर्भाग्यपूर्ण लगता है कि Om Prakash Rajbhar हार के बाद, हार से पहले जीत का दाव जिन लोगों पर खेल रहे थे, हार के बाद उन्हीं लोगों के ऊपर सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं, उन्हें गवार, नासमझ, अनपढ़ बता रहे हैं। तो जो पिछड़े वर्ग जिनको लेकर ये बड़े-बड़े दावे किए, कहा कि ये सारी चीज़ें करेंगे, उन पिछड़े वर्ग के लोगों के लिए इनकी विचारधारणा ऐसी है, ये इस तरीके की बातें उनके बारे में सोचते हैं जो हार के बाद निकलकर सामने आ रहा है। तो इस तरीके की सोच रखने वाला जो पहले ही किसी को अनपढ़, गवार, नासमझ समझ चुका है, जो पहले ही किसी को छोटा और नीचा समझ चुका है, वो उनके कल्याण में, वो उन्हें आगे बढ़ाने में किस तरीके से जो है किसी तरीके का योगदान देने में सक्षम रहेगा।
अब ऐसे में जनता ने कहीं ना कहीं कहते हैं जनता जनार्दन होती है, जनता सबसे ऊपर होती है और जनता सभी के दिल का हाल समझती है। और कहीं ना कहीं ओपी राजभर के अंदर की बात भी जनता ने बहुत ही बखूबी समझ लिया था कि ओपी राजभर जनता को किस तरह देखते हैं, पिछड़े वर्ग के लोगों को किस तरीके से देखते हैं। और हार के बाद जो इन्होंने अपमान किया है पिछड़े वर्ग के लोगों को, अनपढ़ गवार जाहिल और जो है नासमझ कह के, ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि आखिर इन्हें क्यों जो है हराया गया, इन्हें क्यों इनकी सरकार जो है क्यों नहीं बनी, इन्हें लोगों ने क्यों नहीं चुना, क्योंकि लोगों को पता था कि इनकी सोच ऐसी है, इनके विचारधारणा ऐसी है, तो ये लोगों का कल्याण क्या करेंगे, फिर सरकार में आएंगे, गुंडागर्दी करेंगे और उसके बाद इसी तरीके से पिछड़े वर्ग को और पीछे धकेलने का काम करेंगे। इन्होंने एक तरह से इंटरव्यू के दौरान, मीडिया से बातचीत करने के दौरान साफ तौर पर इस तरीके की टिप्पणी काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है और ये बताती है कि किस तरीके से ये लोगों के बारे में सोच है, जिनके कल्याण के दमखल भर रहे थे, जिनके बारे में बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, उनके बारे में ऐसी छोटी और ओछी सोच रखते हैं Om Prakash Rajbhar. एक बार आपको फिर से दोहरा देते हैं क्या कुछ कहा है उन्होंने। बता दें कि उनसे जब उनके हार की वजह पूछी गई थी, कहा गया कि आप जो इस बार हार गए हैं इसके पीछे का कारण क्या है, इसके पीछे का वाजिब कारण तो ये इनकी विचारधारणा, इनकी सोच होनी चाहिए। लेकिन उन्होंने अपने हिसाब से जो है अपने हार की वजह पे जो है जवाब दिया। उन्होंने कहा हम जिस Vote को अपने साथ लाना चाहते थे उसमें बड़ी अशिक्षा है, तो आपने शिक्षा प्रदान करने का काम क्यों नहीं किया सर? यहाँ पर है कि बड़ी अशिक्षा है, अशिक्षा की वजह से उन्हें शिक्षा की बात समझ नहीं आती। शिक्षा की बात सभी को समझ आती है क्योंकि आज के वक्त में सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट है एजुकेशन, और बिना एजुकेशन के अपने पाँव पर खड़ा हो पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन ये बात आपको नहीं समझ आएगी क्योंकि आप पिछड़ों को अनपढ़ गवार समझ चुके हैं। वहीं उनके उन्होंने दूसरी बात ये कही कि जिन्हें नौकरी की बात समझ नहीं आती, आज का युवा रोजगार के लिए हर प्रयास कर रहा है और ऐसे में नौकरी की बात नहीं समझ आती है बोलकर आप युवाओं का भी अपमान कर रहे हैं। जो कभी बीमार ही नहीं हुआ उस परिवार को कोई हॉस्पिटल नहीं गया, उसे हमारी फ्री इलाज की बात समझ नहीं आती। लोगों को फ्री इलाज से पहले जो है, इलाज कराने से पहले जो है इलाज को जड़ से मिटाना, फ्री अनाज के बारे में उन्होंने सोचा और इसीलिए BJP की सरकार में वापसी हुई है। क्योंकि इलाज जो आप कह रहे हैं कि हॉस्पिटल में इलाज कराने के लिए ये सर, अगर दो वक्त का खाना ही नहीं मिलेगा, इंसान जिंदा ही नहीं रहेगा, तो इलाज किस चीज़ की कराएगा, किस चीज़ के लिए जाएगा, कौन से बीमारी का इलाज कराएगा, कितनी बीमारियों का इलाज कराएगा, भूख का इलाज किसके पास है? ये कई सारे सवाल हैं जिस पर आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया और इसी वजह से आज BJP की सरकार सत्ता में वापसी करी है। कि आप कहते हैं फ्री इलाज का महत्व समझ नहीं आया, यही तो दिक्कत है कि उन्हें फ्री राशन का महत्व बहुत ही अच्छे से समझ आ गया कि अगर फ्री राशन मिल रहा है, क्योंकि भूख का इलाज किसी के पास नहीं होता, भूख का इलाज कोई नहीं निकाल सकता, भूख का इलाज सिर्फ खाना होता है। और दो वक्त की रोटी का महत्व उन्हें समझ आया, फ्री राशन का महत्व उन्हें समझ आया और यही कारण है कि फ्री राशन जो है आपके फ्री जो है हॉस्पिटल या फिर जो भी आप उन्हें स्वार्थ देने की कोशिश कर रहे थे उस पर भारी पड़ा और जनता ने वापस से जो है BJP की वापसी की है और वापस से BJP की सरकार आई है। और ऐसे में आपकी ये बात, आपकी ये जुबान जिसमें आप कहते हैं बुलडोज़र वाले मुद्दे पर जो आपने ये बयान दिया है कि बुलडोज़र चलाने वाले लोग, अभी देखा मैंने सोशल मीडिया पर कुछ बैकवर्ड क्लास के लोग जो है अशिक्षित गवार हम उनको कहते हैं, ना समझ, आप बुलडोज़र में बैठकर नारा लगाते हैं, उतना समय अपने बच्चों को पढ़ाने में लगा देते हैं। और ऐसे में अगर यहाँ पर यह भी कहा जा सकता है कि जितने वक्त आपने इन जो पिछड़े वर्ग के लोगों को गवार, अशिक्षित, अनपढ़ कहने में लगाया, उतनी देर में थोड़ी सी शिक्षा आप प्राप्त कर लेते और आप ये सीख जाते कि आखिर हर जाति के लोग जो है उनको सम्मान से, आदर से, आदर भाव से और इज्जत के साथ कैसे पुकारा जाता है और कैसे उनके बारे में बात की जाती है। तो आज आपकी भी सरकार जो है कुछ बेहतर कर रही होती। लेकिन इसके लिए जिनको आप अशिक्षित, गवार और नासमझ बता रहे हैं, वहाँ पर आपको जो है शिक्षा की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी ज़रूरत इस वक्त है, क्योंकि ताकि आप ये सीख पाए कि सभी जाति हो, सभी लोग जो हो अपने कर्म के अनुसार जो है आगे बढ़ते हैं और पीछे रह जाते हैं और सभी एक समान होते हैं और इसे कोई क्वालिटी कहते हैं जो आपके समझ के परे है, जो आपके बयान से साफ समझ आ चुका है। तो ऐसे में आपने यह पूरा मुद्दा जाना और Om Prakash Rajbhar का बयान भी सुना। तो ओम प्रकाश के इस छोटी जाति जो है, पिछड़ी जाति के ऊपर जो ये तंज उन्होंने कसा है, गवार, अनपढ़, इस पर आपकी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।